नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो आज मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के बीच एक नए रेसिपी के साथ। अगर रेसिपी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाएंगे सूजी से बहुत टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। तो उसके लिए यहाँ पर हम एक कटोरी बारीक वाला सूजी लिए हैं। तो सूजी को हम छान कर लिए हैं। तो यहाँ गैस पर हम एक कढ़ाई चढ़ा दिए हैं। तो इसी कढ़ाई में हम डेढ़ कटोरी पानी डालेंगे। आधा कटोरी हमारा सूजी था तो हम डेढ़ कटोरी पानी डाल दिए हैं। तो पानी को थोड़ा गर्म होने देते हैं। तो पानी हमारा गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले हम बारीक काटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं और साथ ही आधा चम्मच जीरा डाल रहे हैं और आधा छोटा चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। आप अपने बच्चे के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च पाउडर स्किप कर सकते हैं। और एक चौथाई हम गरम मसाला डाले हैं और टेस्ट के अनुसार नमक डाल दिए हैं। तो ये नाश्ता बहुत कम खर्च में बनकर के तैयार हो जाता है और बनाने में इसे कोई झंझट नहीं, नहीं कोई तामझाम है। इसे फटाफट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं ताकि पानी के साथ मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। तो पानी में हमारा उबाल आना शुरू हो चुका है। तो यहीं पर हम थोड़ा थोड़ा करके सूजी डालेंगे, एक साथ सारा सूजी नहीं डालेंगे, नहीं तो लम्स या गुठलियाँ आ जाएगी। तो हम थोड़ा थोड़ा करके ही सूजी डालेंगे। तो तो हम सारा सूजी डाल दिए हैं। अब इसी तरीके से चलाते हुए हम डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हम इसी तरीके से चलाते हुए डो बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लिए हैं। अब ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो हमारा सूजी का डो बहुत ही अच्छा से ठंडा हो चुका है। तो इसको हम एक जगह कर देते हैं। तो चम्मच को हम साइड में रख देंगे और हाथों से मसलते हुए थोड़ा चिकना कर लेंगे इस तरीके से। तो हम इसमें दो चीज़ें और ऐड करेंगे।
तो यहाँ पर हम एक मीडियम साइज के प्याज को बारीक काट लिए थे, तो उसे भी डाल देती हूँ। और दो हरी मिर्च को हमने बारीक काट लिए थे, तो इसे भी डाल देती हूँ और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सूजी के साथ मेरा प्याज अच्छे से मिक्स हो चुका है, देख सकते हैं कितना अच्छा मिक्स हो चुका है। तो हाथों में हम थोड़ा तेल लगा लेते हैं। तो हम तेल लगा लिए हैं। अब थोड़ा मिश्रण उठाएंगे इस तरीके से और गोल करते हुए हम दूसरा हथेली पर रखकर चिकना कर लेंगे इस तरीके से और टिक्की का शेप दे देंगे। तो टिक्की का शेप हम दे दिए हैं। तो इसमें हम एक उंगली से डिज़ाइन दे देंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो देख सकते हैं देखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो बाकी का नाश्ता हम इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेंगे। देख सकते हैं कितना अच्छा डिज़ाइन आ गया है। तो बाकी का नाश्ता हम इसी तरीके से बना करके तैयार कर लिए हैं। देख सकते हैं कितना अच्छा दिखने में लग रहा है। तो हम चलते हैं इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर तेल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। तो गैस के फ्लेम हम लो कर देंगे और एक एक नाश्ता को इसमें डाल देंगे। जितना कढ़ाई में आएगा उतना एक साथ। तो हमारा इतना सा नाश्ता कढ़ाई में एक साथ आ गया है। तो हम इसको दो मिनट बाद पलटेंगे, अभी नहीं पलटेंगे। तो गैस के फ्लेम हम बिल्कुल लो रखेंगे। तो दो मिनट बाद हम इसे पलट देते हैं। इस तरीके से बहुत आसानी से पलटा जाता है। देख सकते हैं कितना आसान है पलटना। तो हम सारा नाश्ता को पलट दिए हैं, देख सकते हैं। तो तो इसी तरीके से उलटते पलटते हम चार से पाँच मिनट में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो चार से पाँच मिनट हो चुका है और मेरा नाश्ता अच्छा से फ्राई हो चुका है। तो इसे हम तेल से बाहर निकाल लेते हैं। तो हम इसे तेल से बाहर निकाल लिए हैं और बाकी का नाश्ता हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो हमारा सारा नाश्ता फ्राई हो चुका है, देख सकते हैं। तो लीजिए हमारा कम खर्च में इतना टेस्टी नाश्ता बनकर के तैयार हो चुका है। देख सकते हैं कितना अच्छा और कितना टेस्टी बना है। तो आपको जब कभी खाने का मन हो तो इस तरीके से इस नाश्ते को बना करके खा सकते हैं। इसे बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, फटाफट से बन कर के तैयार हो जाता है। तो अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आया होगा तो कमेंट में जय श्री राम लिखना ना भूलिएगा। मिलती हूँ फिर से एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।